नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का आपके अपने चेनल एक एबी मीडिया में एक बार फिर से दोस्तों आज के स्वीडियो में बात करेंगे हम मलाल फिल्म के तीन दिन के कलेक्शन के बारे में साथ इसाथ बात करेंगे करनवीर सिंग बोहरा की फिल्म हमें तुमसे प्यार कितना के भी तीन दिन के कलेक्शन के बारे में और आपको बताएंगे दोस्तो इन दोनों फिल्मों में बोक्स ओफिस पर ज़्यादा कलेक्शन किसका रहा तो चलिए दोस्तों इस वीडियो को सुरू करते हैं देखते रहिएगा पूरा वीडियो तो दोस्तों सबसे पहले बात करें अगर मलाल मूवी के बारे में तो दोस्तो इस फिल्म के लीडिंग स्टार कास्ट में डेब्यू किया है जाविज जाफरी के बेटे मिजान जाफरी ने वही दोस्तो इस फिल्म में डेब्यू किया है सरमीन सेगल ने अगर बात करें इस फिल्म के डाइरेक्टर के बारे में तो इस फिल्म को डाइरेक्ट किया है मंगे सडावले ने वही दोस्तो इस फिल्म के प्रोडूसर है जाने माने डाइरेक्टर संजे लीला भनसाली आपको बता दे दोस्तो फिल्म एक रोमेंटिक ड्रामा फिल्म है और इस फिल्म का बजट है लगभग 15 करोड रुपे वही दोस्तों इस फिल्म को हिंदुस्तान में लगभग 700 स्क्रीन में रिलीज किया गया था दोस्तों फिल्म का ट्रेलर कोई खास नहीं था और फिल्म का म्यूजिक भी कोई खास ज्यादा हिट नहीं हो पाया जिसकी वज़े से दोस्तों फिल्म का कोई खास बज नहीं क्रियेट हुआ और ये फिल्म बॉक्स ओफिस पर रिलीज होते ही दम तोड़ गई जियां दोस्तों आपको बता दे फिल्म ने अपने सुरुवाती तीन दिनों में काफी निरासा जनक कलेक्शन किये है अगर बात करें तीन दिन के टोटल डेवाइस कलेक्शन की तो दोस्तों इस फिल्म ने पहले दिन बॉक्स ओफिस पर कमाये थे 50 लाक रुपे वही दूसरे दिन इस फिल्म का कलेक्शन रहा लगभग 7 लाक रुपे बात करें तीसरे दिन के collection की तो दोस्तो इस फिल्म ने तीसरे दिन Indian Box Office पर collection कर रही है लगबग 25 लाक रुपे इसी के साथ दोस्तो मलाल फिल्म का तीन दिन का India Net collection जो होता है वो हो चुका है 1.85.000.000.000 वही अगर बात करें इस फिल्म के worldwide gross के collection के बारे में तो दूस्तो फिल्म का तीन दिन का worldwide total gross collection हो चुका है 2,10,000 रुपे आपको बता दे दोस्तो फिल्म box office पर disaster साबित रही है दोस्तो अब अगर बात करें हमें तुम से प्यार कितना फिल्म के बारे में तो दोस्तो इस film में नजर आ रहा है टीवी जगत के सुपर इस्टार करन वीर सिंग बोहरा वही दोस्तो इस film में उनका साथ दे रही है प्रिया बनर जी जिने हम कई सारी वेब सिरीज में देख चुके हैं अगर दोस्तों बात करें फिल्म के डाइरेक्टर के बारे में तो इस फिल्म को डाइरेक्ट क्या है ललित मोहन ने वही दोस्तों इस फिल्म के प्रोडिसर है महेंदरी जी बोहरा आपको बता दे दोस्तों ये फिल्म में एक रोमेंटिक थ्रिलर फिल्म है और इस फिल्म में क करनवीर सिंग बोहरा का एक काफी खतरना का उतार देखने को मिल रहा है जिहां दोस्तों आपको बता दे फिल्म लोगों को काफी ज्यादा पसंद भी हारी और फिल्म को जो रिव्यूज मिले हैं वो काफी सांदार है लेकिन दोस्तों कम इस्क्रीन में रिलीज होने के कारण ये फिल्म box office पर उतना collection नहीं कर पई जितना collection ये फिल्म deserve करती है। जी हां दोस्तो इस फिल्म का अगर सही से promotion होता और इस फिल्म को ज़्यादा screen में release किया जाता तो ये फिल्म box office पर एक बड़ी super hit बन सकती थी। लेकिन दोस्तो फिल्म box office पर एक तरह से ठीक ठा collection कर ही गई जी हां दोस्तो अगर बात करें इस फिल्म के budget के बारे में तो इस फिल्म का budget बताया जा रहा है लगभग 12 करोड रुपे वही दोस्तो इस फिल्म को हिंदूस्तान में 800 screen में release किया गया है। अगर बात करें इस फिल्म के तीन दिन के day wise collection की तो दोस्तो इस फिल्म ने पहले दिन इंडियन market में 80 लाख रुपे कमाए थे वही दोस्तो फिल्म के दूसरे दिन के collection में एक हलका सा growth आया और फिल्म ने दूसरे दिन इंडियन box office पर कमा एक करोड दस लाख रुपे बात कर तीसरे दिन की तो दोस्तो तीसरे दिन फिल्म से एक हलका सा jump देखने को मिल रहा है और ये फिल्म तीसरे दिन इंडियन box office पर collection कर रही है एक करोड पेतीस लाख रुपे इसी के साथ दोस्तो इस फिल्म का जो तीन दिन का total इंडिया net collection होता है वो हो चुका है तीन करोड या ज़्यादा ज़्यादा दो हपते तक चल गई तो ये फिल्म सायद box office पर हिट हो सकती है दोस्तो ये था इन दोनों फिल्मों का अब तक का total box office collection अगर आपने ये दोनों फिल्में देखी तो इसमें से आपकी फेवरेट फिल्म कौन सी है मिजान जाफरी की मलाल या फिर क करनवीर सिंग भोरा की हमें तुमसे प्यार कितना अपनी फेवरेट फिल्म का नाम कमेंड करके जरूर बताए और बोल्यूड और सौथ की एसी नहीं खबरों के लिए मेरे और आपके इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करे मैं मिलता हूँ आपसे एकले वीडियो में जब तक के लिए खयाल रखे अपना और अपने माता पिता का जेहिंद वंदे मातरम